हाल ही में केंद्र ने मध्य प्रदेश के किन शहरों के नाम बदले जाने की अपनी मंजूरी दे दी है, है ना। तो मैं इसमें आपको बता देता हूँ, शिवपुरी का नाम कर दिया गया है कुंडेश्वर धाम, कुंडेश्वर धाम, है ना। नर्म होशंगाबाद का नाम बदल के कर दिया गया है नर्मदापुरम। मैं होशंगाबाद ज़िले का ही हूँ तो मुझे पता है बहुत अच्छे से। और बाबई भी होशंगाबाद ज़िले के अंदर ही आता है, इसका नाम कर दिया गया है माखन नगर, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा कि किन शहरों के नाम बदले जाने की मंजूरी दी गई है, तो नर्मदापुरम, होशंगाबाद का नर्मदापुरम, शिवपुरी का कुंडेश्वर धाम और बाबई का माखन नगर। मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो हेलो फ्रेंड्स, current affairs की सीरीज़ की हम आज अपनी नेक्स्ट वीडियो लेकर आए हैं। इसमें हम फरवरी के लगभग 10 दिनों का करंट अफेयर तैयार करेंगे। फरवरी 2022 के लगभग 10 दिनों का करंट अफेयर तैयार करेंगे। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने सारी मैगजीन से इसमें कवर करने की कोशिश की है। छोटे छोटे वीडियो बनाएंगे ताकि आपको पढ़ने में भी इंटरेस्टिंग लगे और मुझे भी बनाने में सहूलियत हो। कम समय में रिकॉर्ड भी हो जाती हैं और जल्दी से एडिटिंग वगैरह होकर मुझे अपलोड करने में भी दिक्कत नहीं होती है। तो मैं छोटी छोटी वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। अभी आज हम फरवरी के दस दिनों को कवर करेंगे। तो आइए आज का पहला क्वेश्चन करते हैं। पुस्तक फियरलेस गवर्नेंस किसके द्वारा लिखी गई है? तो पुस्तक फियरलेस गवर्नेंस जो है वो किरण बेदी जी द्वारा लिखी गई है। ये भारत की पहली महिला आईपीएस थी किरण बेदी जी, और इन्होंने लिखी है अपनी किताब फियरलेस गवर्नेंस। ये पौंडीचेरी के उपराज्यपाल के रूप में कार्य करते हुए इन्होंने लिखा है। पौंडीचेरी के उपराज्यपाल के रूप में डॉक्टर किरण बेदी ने लगभग पाँच वर्षों की सेवा दी है और वहीं उसी समय पर इन्होंने ये किताब लिखी doctor Kiran Bedi fearless governance, है ना। तो इन्होंने अपने 40 वर्षों का अनुभव है, इन्हें इंडियन पुलिस सर्विसेज में 40 वर्षों का अनुभव है। जो भी अपना अनुभव इन्होंने लिया उसको इन्होंने इस किताब में व्यक्त किया है, ठीक है। भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान मध्य प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। और यदि मध्य प्रदेश की बात की जाए तो जबलपुर में स्थापित किया जाएगा, और जबलपुर की भी बात की जाए तो जबलपुर में लम्हेटा नामक स्थान पर स्थापित किया जाएगा। तो मध्य प्रदेश पटवारी की जो या मध्य प्रदेश के अन्य भर्तियों की जो तैयारी कर रहे हैं बच्चे, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये कि भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान जबलपुर में स्थापित किया जा रहा है और जबलपुर में भी लम्हेटा में स्थापित किया जा रहा है। लगभग पाँच एकड़ ज़मीन जो है इसके लिए आवंटित की गई है। <clears throat> देख लेते हैं फैक्ट। भूवैज्ञानिक उद्यान जबलपुर में लम्हेटा में बनेगा और खनन मंत्रालय ने इसको मंजूरी दी है और ज़मीन के लिए 35 करोड़ रुपए के निवेश के साथ ये बनेगा। पाँच एकड़ ज़मीन में 35 करोड़ रुपए के निवेश के साथ बनेगा। और यहाँ पर 1928 में, इंपॉर्टेंट क्यों है ये, 1928 में विलियम हेनरी स्लीमैन ने इस क्षेत्र में डायनासोर के जीवाश्म की खोज की थी और यूनेस्को ने लम्हेटा को भू भू विरासत स्थल के रूप में भी मान्यता दे रखी है। तो काफ़ी मध्य प्रदेश की बात की जाए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्थान है ये, है ना, लम्हेटा। यहाँ पर डायनासोर के जीवाश्म मिले सन 1928 में, हेनरी नामक वैज्ञानिक ने खोजे थे उनको, और ये जो है यूनेस्को ने भी इसे अपनी भू विरासत में शामिल कर रखा है। और यहाँ पर अभी भारत का पहला भू वैज्ञानिक उद्यान भी जो है वो बन रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा इंपॉर्टेंट फैक्ट था ये, एक फरवरी 2022 भारतीय तटरक्षक बल ने अपना स्थापना दिवस का कौन सा संस्करण मनाया है? तो छियालीसवां संस्करण मनाया है, है ना। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि कौन सा संस्करण मनाया है, हमें ये इंपॉर्टेंट इसमें ये था कि भारतीय तटरक्षक बल जो है अपना स्थापना दिवस कब मनाता है। तो भारतीय स्था भारतीय तटरक्षक बल अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? एक फरवरी को मनाता है। ऐसी हमने लास्ट वीडियो में देखा था डीआरडीओ अपना स्थापना दिवस कब मनाता है? एक जनवरी को मनाता है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन कवर भी हो जाते हैं। अब जैसे करंट की बात करें तो करंट की बात करें तो छियालीसवां है, ठीक है। तो करंट का करंट का क्वेश्चन हो जाएगा, छियालीसवां स्थापना दिवस मनाया। और हम स्टेटिक जीके की बात करें तो भारतीय तटरक्षक बल जो है वो एक फरवरी को अपना स्थापना दिवस मनाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रतिष्ठित world athlete game of the year 2021 का पुरस्कार किसने जीता है? तो है ना, जो भी हॉकी देखते होंगे वो इस खिलाड़ी को जरूर जानते होंगे। इनने अपने दम पर भारत को कई मैच बचाए हैं, है ना, क्योंकि भारत लास्ट के टाइम पे काफ़ी डिफेंसिव हॉकी खेलता है, उस समय पर इनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो काफ़ी टाइम इन्होंने भारत को जीत दर्ज कराई है या हार से बचाया है। इनका नाम है पी आर श्रीजेश। इन्हें जो है world athlete of the year 2021 से सम्मानित किया गया है, है ना। World games athlete of the year 2021 से सम्मानित किया गया। 2019 में रानी रामपाल को दिया गया था, ये दूसरे भारतीय हैं शायद, है ना। रानी रामपाल महिला थी, हाँ। 2019 में रानी रामपाल 2019 में रानी रामपाल को ये सम्मान दिया गया था world games athlete of the year का अवार्ड, है ना। तो 2019 में रानी रामपाल को दिया गया था, वो पहली भारतीय थी और ये दूसरे भारतीय हो गए, है ना, दूसरे भारतीय बन गए हैं, ठीक है। टोक्यो में जो ओलंपिक कांस्य पदक विजेता टीम थी उसके हिस्सा थे ये। चलिए नेक्स्ट, देश का पहला स्पोर्ट यूनिकॉर्न बन गया है, है ना। तो ऐसी कौन सी कंपनी है जो यूनिकॉर्न बन गई है? सीएसके, है ना। CSK Chennai super king, Mahendra Singh Dhoni वाली चेन्नई सुपर किंग जो है वो देश की पहली स्पोर्ट यूनिकॉर्न बन गई है। स्पोर्ट यूनिकॉर्न, यूनिकॉर्न क्या होता है? एक स्पेसिफिक है, शायद पाँच हजार करोड़ रुपए अगर कोई कंपनी पाँच हज़ार या साढ़े सात हज़ार ऐसी कुछ है। अगर कोई कंपनी उतना अपना कैपिटल बना लेती है तो उसे यूनिकॉर्न यूनिकॉर्न घोषित कर देते हैं। तो पहली देश की स्पोर्ट यूनिकॉर्न कंपनी जो है वो चेन्नई सुपर किंग बनी है ना। इसका फैक्ट दिया हुआ है। हाँ देखिए इसकी हिस्सेदारी मार्केट में इसकी हिस्सेदारी कितनी हो गई है, सात हज़ार छः सौ करोड़, शायद सात हज़ार पाँच सौ करोड़ ही है इस यूनिकॉर्न बनने के लिए। सात हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का शायद कैपिटल का है, एक बार कंफर्म कर लीजिएगा। और सी एस के जो है वो पहली देश की यूनि स्पोर्ट यूनिकॉर्न कंपनी बन गई है। यूनिकॉर्न कंपनी काफ़ी है भारत में, लेकिन स्पोर्ट्स की पहली बनी है। विश्व आर्द्र भूमि दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व आर्द्र भूमि दिवस प्रतिवर्ष दो फरवरी को मनाया जाता है। आर्द्र भूमि दिवस जो है वो प्रतिवर्ष दो फरवरी को मनाया जाता है। <clears throat> भारत में वर्तमान में भारत में पचहत्तर आर्द्र भूमि है, सेवेंटी फाइव आर्द्र भूमि रामसर सूची के अंतर्गत हैं। चौंसठ थे पहले, इस साल ग्यारह को और आर्द्र भूमि में शामिल किया गया। आर्द्र भूमि क्या होती है? जैसे मान लो खेत टाइप के, जैसे ऐसी ज़मीन हो जहाँ पर ऊपर ऊपर पानी हो और नीचे ज़मीन हो, उसको आर्द्र भूमि कहते हैं। जैसे चावल के खेत जो होते हैं वो एक आ, मतलब समझने के लिए एक अच्छा उदाहरण है कि चावल के खेत जैसे होते हैं उनको आर्द्र भूमि कहा जाता है। तो पहले सिक्सटी फोर थे, इस साल ग्यारह को और शामिल किया गया है। अभी भारत में पचहत्तर जो है, सेवेंटी फाइव हमारी आर्द्र भूमि भारत में हो गई हैं। इसमें से इम्पोर्टेंट देखें अगर हम, है ना, ये कुछ फैक्ट हैं, ये थोड़ा अगर आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। अभी ये जो ग्यारह स्थान में बता रहा था, इन ग्यारह को भारत में आर्द्र भूमि में शामिल किया गया है। यदि मध्य प्रदेश की बात की जाए तो यशवंत सागर, है ना, मध्य प्रदेश की बात की जाए तो यशवंत सागर जो है वो आर्द्र भूमि में शामिल किया गया है। तो जो एमपी की तैयारी करने वाले हैं अगेन उनके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट कि मध्य प्रदेश से यशवंत सागर को आर्द्र भूमि में आर्द्र भूमि की सूची में शामिल किया गया है। इस वर्ष कितने शामिल किए गए हैं? कुल ग्यारह शामिल किए गए हैं। अभी भारत में कितनी आर्द्र भूमि परिसर हो गए हैं? तो आर्द्र भूमि परिसर हो गए सेवेंटी फाइव, पचहत्तर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये हैं जो ग्यारह शामिल हुए हैं मध्य प्रदेश का, इंदौर में है यशवंत सागर, इंदौर, है ना, इंदौर में है ये, इम्पोर्टेंट है, ये एमपी की vacancies में आ सकता है। बाकी और भी हम देख सकते हैं, काफ़ी सारे हैं इसमें ग्यारह। चलिए, एक फरवरी 2022 को अमेरिका ने किस देश को अपने प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में घोषित किया गया है ना? तो जो उत्तरी अटलांटिक देश है, उनका एक समूह है जिनका मुखिया है अमेरिका। वो क्या करते हैं, अपना कभी जैसे अमेरिकन, अमेरिका की पॉलिसी को जिसने सपोर्ट किया है ना, तो उसको अपना सहयोगी देश घोषित कर देते हैं। जैसे एक बार इन्होंने ब्राज़ील को घोषित किया था, इस वर्ष इन्होंने कतर को घोषित किया है। <clears throat> इस वर्ष इन्होंने कतर को घोषित किया है। कतर को क्यों घोषित किया है? क्योंकि जो अभी अफगानिस्तान में तालिबान वाला कुछ मामला था तो इन्होंने वहाँ, वहाँ पर इनकी पॉलिसी को सपोर्ट किया था, तो इसलिए अभी एक फरवरी को अमेरिका ने कतर को अपना सहयोगी देश के रूप में घोषित किया। ये कुछ नहीं, एक सम्मान टाइप का रहता है, कोई ऐसे कोई खास सहयोग नहीं करने वाला या युद्ध में इस टाइप का नहीं है, ये खाली एक सम्मान टाइप से रहता है कि हाँ भाई आप हमारे संगठन का हिस्सा हो, ठीक है। सांकेतिक सम्मान रहता है, ये मुख्य रूप से एक सांकेतिक सम्मान है और कतर को अमेरिका ने कतर को <clears throat> जो है वो दिया है। और ये दर्जा प्राप्त करने वाला ये कौन सा देश है? अठारहवां देश है। इससे पहले 2019 में ब्राज़ील को ये दर्जा दिया गया था। चलिए नेक्स्ट, <clears throat> हाल ही में जारी आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत वन क्षेत्र बढ़ाने के मामले में दुनिया का कौन सा देश बन गया? तो भारत दुनिया का तीसरा देश बन गया है वन क्षेत्र बढ़ाने के मामले में। आर्थिक सर्वेक्षण क्या होता है? आर्थिक सर्वेक्षण जो होता है वो हमारा जितना भी इकोनॉमिकल जो साल भर का सर्वे होता है उसको प्रेजेंट किया जाता है। खास तो ये बजट के एक दिन पहले, मतलब बजट के एक दिन पहले जो है संसद में प्रस्तुत किया जाता है। हमारी जीडीपी कितने रहने वाली है, फिजिकल डिफिसिट कितना रहने वाला है, इन्फ्लेशन रेट क्या रहेगा, ये सब जो है आर्थिक सर्वेक्षण के द्वारा बताया जाता है। फिर उसके बाद बजट प्रस्तुत किया जाता है। सन 1964 तक ये बजट का हिस्सा था, उसके बाद इसको बजट से अलग करके एक अलग तरीके से संसद में प्रस्तुत किया जाने लगा। पहले ये बजट के साथ प्रस्तुत किया जाता था। तो इस बार का जो आर्थिक सर्वेक्षण हुआ है उसमें भारत जो है वो वन क्षेत्र के मामले में तीसरा दुनिया का सबसे बड़ा देश बनने वाला है, है ना। आर्थिक सर्वेक्षण के बारे में पढ़ लेते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण जो है वो वित्त मंत्रालय द्वारा जारी एक वार्षिक दस्तावेज है, है ना, हर साल प्रस्तुत किया जाता है। और ये सबसे अपडेटेड अद्यतन स्रोत होता है, मतलब अपडेटेड सोर्स होता है और आधिकारिक होता है, ठीक है, मतलब ऑफिशियल डेटा इसमें दिया जाता है। और इसमें और कुछ खास नहीं है। सबसे पहला जो भारत में पहला आर्थिक सर्वेक्षण जो है वो 1950-51 में प्रस्तुत किया गया था और 1964 तक इसे केंद्रीय बजट के साथ ही पेश किया जाता था। 1964 से इसे बजट से अलग कर दिया गया। तो जैसा भी मैंने बताया 1964 तक ये पहले बजट का हिस्सा था, फिर उसके बाद इसको बजट से अलग कर दिया गया और सन 1950-51 में पहली बार आर्थिक सर्वेक्षण जो है वो प्रस्तुत किया गया था।
अभी देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अगर इसमें दिखता है तो। हाँ, अभी इस बार का जो आर्थिक सर्वेक्षण है, जो 2021-22 का जो आर्थिक सर्वेक्षण है, उसमें ये सामने आया है कि भारत की जो 22-23 में जीडीपी है वो eight point, eight point zero to eight point five, मतलब जीडीपी जो हमारी रहने वाली है, जीडीपी रहने वाली है 8 टू 8.5, ठीक है। उसके बाद फिजिकल डेफिसिट जो है वो 2021-22 में रहने वाला है 6.8, फिजिकल डेफिसिट रहने वाला है 6.8 और इन्फ्लेशन रेट जो है वो लगभग हमारी रहने वाली है 12.5, है ना। डब्ल्यू पी आई के अनुसार कितनी रहने वाली है इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन हमारी रहने वाली है 12.5, है ना। तो ये नंबर्स हैं, थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। जीडीपी रहने वाली है 8 टू 8.5, फिजिकल डेफिसिट रहने वाला है 6.8 और इन्फ्लेशन रहने वाला है 12.5। और भी चीज़ें रहती हैं कि किसका हिस्सा, एग्रीकल्चर का हिस्सा कितना होगा, ये कितना होगा ना, तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये तीन फैक्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जीडीपी, फिजिकल डेफिसिट और इन्फ्लेशन, ये इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिकल सर्वे के रिपोर्ट के अनुसार। ये अभी हमने देखा कि आर्थिक सर्वेक्षण के में कहा गया है कि भारत वन क्षेत्र बढ़ाने के मामले में दुनिया में तीसरे स्थान पर है, ठीक है। और कुल भौगोलिक क्षेत्र का 24% भाग वनों से आच्छादित है, है ना। हमने उसमें देखा था, अभी लास्ट क्लास में आपने देखा था 24.62% एग्जैक्ट दिया गया था। राउंड ऑफ में मैंने बोला था कि इसको 25 कर लेना, लेकिन अभी अगर एग्जाम में कहीं 24 भी आता है तो चल जाएगा, मतलब 24 टू 25 के बीच में कहीं पर हमारा वन क्षेत्र है। और जो भारत में जितना भी वन है वो पूरे दुनिया का दो दो प्रतिशत हिस्सा है। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि विश्व के 2% वन कहाँ पर हैं, भारत में है। चलिए, सबसे ज़्यादा, कल भी हमने देखा था, सबसे ज़्यादा वृद्धि कहाँ पर हुई है, आंध्र प्रदेश में हुई है। आंध्र प्रदेश में कितना वन क्षेत्र में वृद्धि हुई है, 647 स्क्वायर किलोमीटर, है ना। सबसे ज़्यादा वृद्धि कहाँ पर हुई है, आंध्र प्रदेश में हुई है। और सबसे ज़्यादा कमी कहाँ पर आई है, कहाँ पर आई है, अरुणाचल प्रदेश में आई है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। होयसला मंदिरों को वर्ष 2022-23 के लिए विश्व विरासत सूची के लिए नामांकित किया गया है। ये किस राज्य में है? तो होयसला मंदिर जो है वो हमारे कहाँ पर है, कर्नाटक में है, है ना। होयसला मंदिर हमारे कर्नाटक में है। ये जो है कर्नाटक के बेलूर, हेलबिड और सोमनाथपुरा के होयसला मंदिर जो हैं वो भारत के नामांकन के तौर पे शामिल किया गया विश्व विरासत की सूची में। ये कहाँ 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 पर है? बेलूर, हलेबिड और सोमनाथपुरा। तो क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है कि कर्नाटक के होयसला मंदिर निम्न में से किस स्थानों पर नहीं है, और ऑप्शन क्या दिया जाएगा, जैसे मान लो दिया है बेलूर, हेलबिड, सोमनाथपुरा और बेंगलोर, है ना। तो कहाँ पर स्थापित नहीं है? बेंगलोर में नहीं है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट ये भी है कि कर्नाटक में होयसला मंदिर कहाँ कहाँ पर है, है ना। तो कहाँ कहाँ पर है? बेलूर, हेलबिड और सोमनाथपुरा में है। इनको क्या किया गया है? भारत के विश्व, भारत की तरफ से विश्व विरासत स्थलों में नामांकित किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। किस देश ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन संचालित फ्लाइंग बोट द जेट के लॉन्च की घोषणा की है? तो द जेट करके एक हाइड्रोजन संचालित फ्लाइंग बोट बनाई गई है। तो ये बनाई गई है संयुक्त अरब अमीरात, है ना, यूएई। असल में ये यूएई और यूएई द्वारा लॉन्च की गई है और इसका टाई अप जो है वो यूनाइटेड स्टेट के साथ है। तो यूनाइटेड स्टेट ने भी कुछ इसमें योगदान दिया है और यूएई में ये लॉन्च की गई है। हाइड्रोजन संचालित फ्लाइंग बोट है ये, संयुक्त अरब अमीरात में निर्मित और लॉन्च करने के लिए पूरी तरह तैयार है। ठीक है, इसकी स्पीड जो है वो 40 समुद्री मील गति से पानी के ऊपर बिना शोर के उड़ने में सक्षम बनाती है ये, है ना। तो पानी के ऊपर ऊपर उड़ेगी ये। चलिए, आईसीसी ने spirit of the cricket award 2021 से डेरेल मिशेल को सम्मानित किया है, वह किस देश से संबंधित है, है ना। तो सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि spirit of the cricket award किसे दिया गया है? तो किसे दिया गया है? डेरेल, डेरेल मिचेल को दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड का सेमीफाइनल मैच जहां पे इन्होंने सिक्स मार के जिताया था, काफ़ी बढ़िया मैच था वो, उसके लिए इनको हमेशा याद किया जाएगा। और इन्हें spirit of the cricket award 2021 से भी दिया गया है। ये न्यूजीलैंड के हैं, है ना, अभी भी खेल रहे हैं न्यूजीलैंड के लिए ये। और डेरेल मिचेल जो है वो न्यूजीलैंड के चौथे खिलाड़ी बन गए, है ना। तो न्यूजीलैंड के खिलाड़ी जो हैं वो वैसे भी इन लोग अपने डिसिप्लिन के लिए काफ़ी जाने जाते हैं, साधारण सिंपल क्रिकेट खेलते हैं, खेल भावना से खेलते हैं। आ, ये देखिए, ये बोल भी रहा हूँ मैं, मिचेल ने पिछले साल हुए टी ट्वेंटी विश्व कप के सेमीफाइनल मैच में जो खेल भावना दर्शाई थी, उसी कारण आईसीसी ने, ने इस अवार्ड से नवाजा है। तो Daniel Vettori, Brendon McCullum, Kane Williamson के बाद ये चौथे खिलाड़ी बन गए हैं डेरेल मिचेल, जिन्हें spirit of the cricket award 2021 मतलब spirit of the cricket award दिया गया है और 2021 का डेरेल मिचेल को दिया गया है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम L M N L M C में भारत सरकार की हिस्सेदारी कितनी है? नेशनल लैंड मोनेटाइजेशन कॉरपोरेशन है ना, तो भूमि से संबंधित है इसलिए इसका 100% हिस्सा लैंड मोनेटाइजेशन का है, इसलिए भारत सरकार ने अपने पास पूरे 100% हिस्सा जो है वो अपना अपने पास ही रखा है। इस राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम 100% हिस्सा जो है वो भारत सरकार ने अपने पास रखा है, भारत सरकार के पास जो है इसकी 100% हिस्सा है। चलिए, राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम, इसका क्या है, ये जैसे कुछ भी जो भूमियां यहाँ वहाँ सरकार की, भारत सरकार की पड़ी हुई हैं जिनका कोई यूटिलाइजेशन नहीं हो पा रहा है, तो इसका काम यह है कि ये उन भूमियों को लीज पर देकर उससे जो है आय जो है वो अर्जित करने के प्रयास करेंगे। तो ये भूमि से रिलेटेड जैसे B S N L, M T N L, इनकी भूमि काफ़ी पड़ी हुई है, उसका इस्तेमाल किया जाएगा। कौन सा राज्य ऑब्लिक केंद्र शासित प्रदेश फरवरी 2022 में one nation one ration card योजना को लागू करने वाला 35वां राज्य ऑब्लिक केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? तो छत्तीसगढ़ 35वां बना है, है ना। छत्तीसगढ़ ने आखिरी में लॉन्च किया one, one nation one ration card. अ, वैसे भी छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है और ये जो योजना है one, one nation one ration card ये केंद्र सरकार की है, वो बीजेपी की सरकार है, तो इसलिए इन्होंने धीरे धीरे आराम से लॉन्च किया और पैंतीसवें, पैंतीसवां राज्य बना, आखिरी में लॉन्च किया, है ना। रीजन कुछ भी हो सकता है, मैंने याद करने का आपको बता दिया कि ऐसे हम इसको ध्यान रख सकते हैं, लॉजिक ये हो सकता है, ठीक है। चलिए, 35वां राज्य बन गया है। देश में पहली बार 1 से 10 मई के बीच राज्य स्तर पर ओलंपिक खेलों का आयोजन किस राज्य में किया जा रहा है? तो राज्य स्तर पर ओलंपिक खेल जो है वो केरल में किए जाएंगे, है ना। इसके अलावा कुछ इसमें है नहीं है। 1 से 10 मई तक किया जाएगा। इसका जो शुभंकर है, हाँ, इसका शुभंकर पूछ सकता है नीरज खरगोश, है ना, एक खरगोश है उसका नीरज नाम है, उसका शुभंकर जो है वो उसको बनाया गया है। दुनिया भर में प्रतिवर्ष विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाया जाता है, है ना। विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाया जाता है। 4 फरवरी को, अ, और भी मनाया जाता है। इस बार का जो थीम था क्लोज द केयर गैप, है ना, केयर गैप को जो है वो कम करना है। हाँ, 4 फरवरी को हम अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस भी मनाते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। International day of human fraternity कब मनाया जाता है? Fourth of February every year ना। <clears throat> हम International day of human fraternity celebrate करते हैं। गणतंत्र दिवस परेड 2022 की सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में किस राज्य को चुना गया है? तो राज्य झांकी की जब भी बात आती है तो मुझे पश्चिम बंगाल की राज्य झांकी जरूर याद आती है, जिसमें वो A square plus B square is equal to two A B वाला फॉर्मूला दिखाया गया था। उसके मीम भी काफ़ी बने थे, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी का एक वीडियो भी आया था एक्स्ट्रा टू ए बी वाला, India and Canada are extra two A B in the formula of A plus B square. तो मेरे को वो झांकी बहुत अच्छी लगी थी, लेकिन पुरस्कार के तौर पे उत्तर प्रदेश की झांकी को सबसे अच्छी झांकी का अवार्ड दिया गया है। उसमें शायद हमारे राम मंदिर का जो बनने वाला है उसमें उसके एक मॉडल दिखाया गया था, है ना। दूसरे स्थान पर कर्नाटक था, दूसरे स्थान पर कर्नाटक था और तीसरे स्थान पर मेघालय था। तो दूसरा तीसरा स्थान तो नहीं पूछा जाएगा। उत्तर प्रदेश को जो है वो विश्व गणतंत्र में दिया गया था। और लोकप्रिय पसंद श्रेणी पॉपुलर चॉइस कैटेगरी, है ना, पॉपुलर चॉइस कैटेगरी में महाराष्ट्र को जो है प्रथम श्रेणी में दिया गया था। और C C I S F C I S F को सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल के रूप में चुना गया था, ठीक है। तो यदि हम बात करें सी I S F की, तो सी I S F को क्या दिया गया था? सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल, है ना, सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल दिया गया था। महाराष्ट्र की झांकी को दिया गया था पीपल चॉइस अवार्ड, और यूपी को दिया गया था सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड, है ना। तो ये तीन इंपॉर्टेंट है। 26 जनवरी गणतंत्र दिवस परेड से संबंधित तथ्य। भारत में सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों में से एक परम प्रवेगम को किस संस्थान द्वारा स्थापित किया गया है? तो ये आईआईएससी बेंगलोर द्वारा स्थापित किया गया है इसे, परम प्रवेगम को। और Bharat super computing mission mode पे चल रहा है। 2015 से 2022 में इसको, इस मिशन को लाया गया था, जिसमें काफ़ी सारे सुपर कंप्यूटरों का निर्माण किया गया है। और उसमें से एक है परम प्रवेगम, आईआईएससी बेंगलुरु द्वारा ये बनाया गया है, ठीक है। इसकी जो स्पीड है, सुपर कंप्यूटिंग क्षमता जो है वो 3.3 पेटा फ्लॉप्स है, है ना। तो सुपर कंप्यूटरों की स्पीड पेटा फ्लॉप्स में मेजर की जाती है और इसकी कितनी है? 3.3 पेटा फ्लॉप्स है। परम ए 8000 भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है। स्टैटिक जीके का क्वेश्चन है कि भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन है? परम 8000। और आगे इसमें देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन, है ना, नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन जो है वो भारत में 2015 में 7 वर्षों की अवधि 2015 से 2022 में 4500 करोड़ रुपए की अनुमति के साथ राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन की घोषणा की गई थी। ये मिशन डिजिटल इंडिया और मेक इन इंडिया के दृष्टिकोण से को समर्थन करता है। और इसमें इम्पोर्टेंट ये है कि ये सीडेक, है ना, सीडेक ये सीडेक और भारतीय विज्ञान संस्थान आईआईएससी बेंगलोर के माध्यम से किया जा रहा है। तो राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन, राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के किन दो संस्थानों के सहयोग से किया जा रहा है? सीडेक, है ना, और आईआईएससी, आईआईएससी बेंगलोर, है ना, आईआईएससी बेंगलुरु के सहयोग से किया जा रहा है, ठीक है। हाँ, इसमें क्या है देखिए, स्टेप बाय स्टेप है। परम सेवाएं, परम सेवाएं बनाया गया है बीएचयू, है ना, बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, तो भगवान के नाम से कहाँ बनाया जाएगा? बीएचयू में बनाया जाएगा। परम शक्ति खड़गपुर, आईआईएम परम शक्ति आईआईएम खड़ग, आईआईटी खड़गपुर। परम ब्रह्म, परम ब्रह्म बनाया गया है आईआईएसईआर पुणे में, आईआईएसईआर पुणे में परम ब्रह्म बनाया गया है। Jawaharlal Nehru national centre for advance research में परम संगठक, है ना, परम संगणक, है ना, कंप्यूटर को हिंदी में संगणक बोलते हैं, तो परम संगणक बनाया गया है Jawaharlal Nehru centre for advance research में। परम सेवाएं बनाया गया है आई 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 I T B H U में। शक्ति बनाया गया है खड़गपुर में। ब्रह्म बनाया गया है पुणे में, है ना। तो ऐसे याद रख सकते हैं। और परम सिद्धि, है ना, परम सिद्धि जो है वो विश्व के सबसे शक्तिशाली कंप्यूटरों में की जो 500 सुपर कंप्यूटरों की सूची आई थी उसमें तिरसठवां स्थान परम सिद्धि ने प्राप्त किया है। इसे नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के अंतर्गत क्या किया गया है, विकसित किया गया है, ठीक है। तो परम, परम सेवाएं आईआईटी बीएचयू, परम शक्ति आईआईटी खड़गपुर, परम ब्रह्म आईआईएसईआर पुणे और Jawaharlal Nehru centre for research advance research में किसे बनाया गया है, परम संगणक को बनाया गया है। और विश्व के 500 सुपर कंप्यूटरों की सूची में आने वाला परम सिद्धि है, जिसका स्थान कौन सा है, तिरसठवां स्थान है। अपनी एक हजारवीं यात्रा के दौरान किसान रेल ने सावदा महाराष्ट्र से कहाँ तक की दूरी तय की है? तो किसान रेल चलाई गई थी अभी भारत में, तो ये चलाई गई थी, जो एक हजारवीं चलाई गई है वो आदर्श नगर सावदा महाराष्ट्र से आदर्श नगर दिल्ली तक चलाई गई है, ठीक है। और इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि पहली किसान रेल जो है वो महाराष्ट्र के देवलाली और बिहार के दानापुर रेलवे स्टेशन के बीच में चलाई गई थी, है ना। पहली किसान रेल जो है वो महाराष्ट्र के देवलाली और बिहार के दानापुर के बीच में चलाई गई थी। और सोवी किसान रेल महाराष्ट्र के सांगोला से, महाराष्ट्र के सांगोला से पश्चिम बंगाल के शालीमार के बीच में चलाई गई थी। तो अभी ये ठीक है, एक हज़ारवीं वाली हम याद रख सकते हैं, एक हज़ार वाली भी और पहली, है ना। तो पहली चलाई गई थी महाराष्ट्र के देवलाली से दानापुर के बीच में, और एक हज़ारवीं चलाई गई है महाराष्ट्र के महाराष्ट्र के सेओल साव-, सावदा से आदर्श नगर दिल्ली के बीच में। एक हज़ारवीं चलाई गई है महाराष्ट्र के सावदा से आदर्श नगर दिल्ली के बीच में, और पहली चलाई गई थी देवलाली, महाराष्ट्र देवलाली से बिहार दानापुर के बीच में। तो पहली और एक हज़ारवीं हम याद रख सकते हैं। किसान रेल चार सौ तिरपन, है ना, चार सौ तिरपन टन केले लेकर ये चली थी। हाल ही में रक्षा अनुसंधान और विकास कार्यक्रम डी आर डी एल का निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो डी आर डी एल का निदेशक नियुक्त किया गया है जी ए श्रीनिवास कृष्ण श्रीनिवास मूर्ति को। जी एस श्रीनिवास मूर्ति को डी आर डी एल का निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। सरकार ने भारतीय दिवाला एवं ऋण शोधन अक्षमता बोर्ड आई बी बी आई का चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया है, है ना? तो ये नियुक्त किया गया है रवि मित्तल को। किसे नियुक्त किया गया है? रवि मित्तल को। ये है हमारे रवि मित्तल जी। ये दिवाला वाला वगैरह किसको क्या घोषित करना है, बैंक्रप्टी बोर्ड जो बना है उसका कार्यभार ये जो है संभालेंगे। ये अभी नया नया बना है, ये दूसरे पूर्णकालिक चेयरपर्सन होंगे। इससे पहले जो थे वो नवरंग सैनी थे ना। एक नया बोर्ड बना है क्योंकि भारत में बहुत सारे दिवालिया होकर यहाँ से भाग रहे थे, तो एक दिवालियाओं के लिए एक अलग से बोर्ड बना दिया गया है ना। दो हज़ार सोलह में बनाया गया था इसको, एक अक्टूबर दो हज़ार सोलह में इस बोर्ड की जो है वो बैंक्रप्टी बोर्ड ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। इसका फाउंडर कौन है? पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, मतलब ये एक सरकारी संस्था है जो बनाई गई है। ये विकिपीडिया का डेटा है। वित्त मंत्रालय ने व्यय विभाग के लेखा महानियंत्रक का प्रभार किसे दिया है? तो सोनाली सिंह को हमारी लेखा महानियंत्रक का प्रभार जो है वो दिया गया है। <clears throat> इन्होंने किसका स्थान लिया है? दीपक दास, है ना। दीपक दास जी के सेवानिवृत्त होने के बाद सोनाली सिंह जो है वो लेखा महानियंत्रक का कार्यभार संभालेंगी, सीजीए बोलते हैं जिसको। अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला ओ ई सी एम साइट घोषित किया गया है। ये भारत के किस राज्य में है? तो ये गुरुग्राम हरियाणा में है ये, है ना, हरियाणा में है ये। ओ ई सी एम साइट जो है आदर्श भूमि के अवसर पर गुरुग्राम में स्थित है ना, गुरुग्राम में स्थित, गुरुग्राम में स्थित अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला ओ ई सी एम है ना, अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण उपाय ओ ई सी एम है ना, क्या बोलते हैं इंग्लिश में इसको? Other effective area based conservation measures O E C M site जो है वो घोषित किया गया है। ये कहाँ पर है? ये गुरुग्राम में है। नासा ने कब तक अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के संचालन को बंद करने की घोषणा की है ना? तो एक अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन है जो पृथ्वी के चारों ओर आठ किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से चक्कर लगा रहा है और उसका सर्वेक्षण वगैरह करता रहता है, उस पर नज़र बना के रखता है। तो ये पहले पंद्रह वर्षों के लिए किया गया था, अभी इसको बढ़ाकर 2031 तक कर दिया गया है ना। सन उन्नीस में शायद इसे लॉन्च किया गया था। हाँ, इसे उन्नीस में लॉन्च किया गया था, इसे बढ़ाकर 2014 कर दिया गया था। फिर अभी 10 वर्षों के लिए और बढ़ा के इसे अभी मतलब फ़िलहाल में इसे 2031 तक के लिए अपना संचला संचालन जो है वो बढ़ा लिया है और बोल रहा है कि अब हम 2031 के बाद इसे अपना संचालन जो है वो बंद कर देंगे, नासा वालों ने ऐसा कहा है, है ना। आठ किलोमीटर प्रति घंटे की, आठ किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से, सॉरी मैं शायद प्रति घंटे बोला था, प्रति सेकंड है, आठ किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा है। बहुत तेज घूम रहा है ये तो। चलो, राष्ट्रीय शैक्षिक शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो भैया ये सरकारी भर्तियों की तैयारी की किताबों में सबसे अच्छी किताब एनसीईआरटी की होती हैं और वहाँ के अध्यक्ष किसे बना दिया गया है? डायरेक्टर, है ना, वहाँ पर डायरेक्टर होते हैं दिनेश प्रसाद सकलानी को। दुनिया के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास कहाँ किया गया है, है ना? तो दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जो है वो मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम है, जिसे जिसका नाम बदलकर नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम कर दिया गया है। यहाँ पर भारत का एक हज़ारवां वनडे खेला गया था भारत और वेस्टइंडीज़ के बीच में। और अभी ऋतुराज गायकवाड़ ने कुछ ही दिन पहले वहाँ पर एक ओवर में सात छक्के मारे हैं ना, ऋतुराज गायकवाड़ ने, महाराष्ट्र के खिलाड़ी हैं। तो पहला सबसे बड़ा पे क्रिकेट स्टेडियम है Motera cricket stadium, Narendra Modi cricket stadium. और दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है एमसीजी क्रिकेट स्टेडियम, जहां पर हम लोग मेलबर्न की तैयारी मेलबर्न की तैयारी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बोल रहे थे, जहां पे फाइनल खेला गया था। भारत पाकिस्तान का जो लीग में जो क्रिकेट मैच खेला गया था, जहां पे Virat Kohli man of the match थे, है ना, भारत जीता था, वो मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में खेला गया था। वो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। और विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जो है वो राजस्थान में बनाया जा रहा है, राजस्थान में बनाया जा रहा है, दिल्ली जयपुर हाईवे पे, है ना, राजस्थान में बनाया जा रहा है। राजस्थान के राजस्थान के जयपुर दिल्ली बाईपास पर दुनिया के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास सीएम गहलोत और बीसीसीआई अध्यक्ष गांगुली द्वारा किया गया है। ये देश का दूसरा और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम होगा। देश का दूसरा और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट क्रिकेट स्टेडियम होगा। इसमें पचहत्तर हजार दर्शकों के बैठने की क्षमता को किया जाएगा ना। बनाने को सबसे बड़ा भी बना सकते थे, लेकिन अब नरेंद्र मोदी के नाम पे पहला बन गया है, तो कौन हिम्मत करेगा उससे बड़ा बनाने की। हाल ही में स्वर कोकिला के नाम से मशहूर किस गायिका का निधन हो गया? तो स्वर कोकिला कहो या स्वर सामग्री कहो, है ना, हमारे लता मंगेशकर जी, इनका निधन हो गया है अभी हाल ही में, है ना। काफ़ी प्रसिद्ध हस्ती हैं ये पूरी दुनिया में। इन्हें भारत का सर्वश्रेष्ठ सम्मान भारत रत्न भी दिया जो, जो जा चुका है। फ्रांस ने भी अपना सबसे बड़ा नागरिक सम्मान इन्हें दिया है। पद्म विभूषण, मतलब लगभग हर सम्मान से सम्मानित की गई हैं ये। इन्होंने उन्नीस सौ उनचास, इम्पोर्टेंट फैक्ट ये है कि इन्होंने उन्नीस सौ उनचास में महल नामक एक फिल्म थी उसमें अपना पहला गाना गाया था। बानवे वर्ष की उम्र में इनका कैंडी अस्पताल में निधन हो गया, है ना। इन्हें स्वर सामग्री या स्वर सुर कोकिला के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। भारत रत्न इन्हें कब मिला? 2001 में मिला। लीजन, लीजन ऑफ ऑनर के अधिकारी फ्रांस का सर्व, सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार 2007 में मिला। पद्म विभूषण 1999 में मिला। दादा साहब फाल्के उन्नीस सौ नवासी में मिला। पद्म भूषण उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिले हैं, Filmfare life time achievement award मिले हैं, मतलब लगभग हर पुरस्कार इन्हें दिया गया है। हाल ही में किस देश ने पहली बार अफ्रीका कप ऑफ नेशन का खिताब जीता? तो सेनेगल करके एक छोटा सा देश है, इस देश ने पहली बार अफ्रीका कप ऑफ नेशंस का खिताब जीता है फुटबॉल का, ठीक है। और यहाँ पर और कोई इम्पोर्टेंट फैक्ट यहाँ पर नहीं है, इसको मैप में मैंने दिखाने की कोशिश की थी, है ना। अगर सेनेगल के राष्ट्रपति की बात करें तो मैकी साल जो है वो यहाँ के यूनियन चेयरपर्सन है यहाँ के, ठीक है। विदेश मंत्रालय ने नीदरलैंड में भारत की नई राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया है? रीनत संधू को जो है भारत, भारत की नई राजदूत कहाँ पर? नीदरलैंड में भारत की नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। प्रदीप कुमार रावत को चीन में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। वहीं प्रदीप कुमार रावत, है ना, प्रदीप कुमार रावत को चीन में नियुक्त किया गया है। और नीदरलैंड में किसे नियुक्त किया गया है? रीनत संधू, है ना, रीनत संधू को नियुक्त किया गया है। भारत ने फाइनल में किस देश को हराकर अंडर 19 क्रिकेट विश्व का, विश्व कप का खिताब जीता है? तो भारत ने, भारत ने अंडर 19 एशिया कप का भी खिताब जीता था, श्रीलंका को हराया था और रिकॉर्ड आठवीं बार जीता था। और अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप का खिताब भी किसने जीता है? भारत ने जीता है और इंग्लैंड को उसने हराया था। इंग्लैंड को हराकर हमने अंडर 19 विश्व कप जो है जीत लिया है। और ये भी हमने रिकॉर्ड पांचवी बार जीता, मतलब अंडर 19 विश्व कप भी हमने सबसे ज़्यादा बार जीता है पूरे विश्व में, और एशिया कप का खिताब भी हमने सबसे बार, सबसे ज़्यादा बार जीता है। अंडर 19 विश्व कप रिकॉर्ड पांचवी बार और एशिया कप रिकॉर्ड आठवीं बार हमने जीता है।
हाल ही में भारतीय टीम 1000 वनडे मैच खेलने वाली दुनिया की पहले टीम बनी। ये एक हज़ारवा वनडे किस टीम के खिलाफ खेला गया? तो ये वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ खेला गया था एक हज़ारवा वनडे, वही नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया था और इसमें भारत ने वेस्ट इंडीज़ को हरा दिया था, है ना। नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारत और वेस्ट इंडीज़ के बीच में खेला गया एक हज़ारवा एक दिवसीय मैच। और ऑस्ट्रेलिया भी दूसरे नंबर पर है, 958 मैच जो है। अब तो शायद इनके भी 1000 होने वाले होंगे, ये फरवरी का फैक्ट है। चलिए, फरवरी 2022 में कोविड 19 के विरुद्ध डीएनए वैक्सीन बन लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया? तो भारत डीएनए वैक्सीन लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है, ठीक है। चलिए, हाल ही में केंद्र ने मध्य प्रदेश के किन शहरों के नाम बदले जाने की अपनी मंजूरी दे दी है, है ना। तो ये मध्य प्रदेश पटवारी की तैयारी करने वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। केंद्र ने मध्य प्रदेश के किन शहरों की नाम बदलने की घोषणा कर दी गई है? तो मैं इसमें आपको बता देता हूं कि शिवपुरी का नाम, शिवपुरी का नाम कर दिया गया है कुंडेश्वर धाम, कुंडेश्वर धाम, है ना। नर्म होशंगाबाद का नाम बदल के कर दिया गया है नर्मदापुरम। मैं होशंगाबाद ज़िले का ही हूँ तो मुझे पता है बहुत अच्छे से। और बाबई भी होशंगाबाद ज़िले के अंदर ही आता है, इसका नाम है माखन नगर, है ना, माखन, माखन नगर, है ना, इसका नाम कर दिया गया है माखन नगर, है ना। माखन नगर माखन लाल चतुर्वेदी के नाम पे, माखन लाल चतुर्वेदी जो हैं वो बाबई के ही थे, है ना। होशंगाबाद जो है वो नर्मदा नदी के तट पर बना हुआ है, इसलिए इसका नाम नर्मदा नगर किया गया है। और शिवपुरी का नाम कुंडेश्वर धाम हो सकता है वहाँ पर कुछ इससे रिलेटेड हो, उतनी मैं रिसर्च नहीं कर पाया। होशंगाबाद नर्मदा नदी के कारण, बाबई माखन नगर माखनलाल चतुर्वेदी के नाम के कारण किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि किन शहरों के नाम बदले जाने की मंजूरी दी गई है, तो नर्मदापुरम, होशंगाबाद का नर्मदापुरम, शिवपुरी का कुंडेश्वर धाम और बाबई का माखन नगर। मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो केंद्र ने मंजूरी दे दी है और राज्य सरकार ने इसको बदल भी दिया है, ठीक है। ये दिए हुए हैं इनके नाम, शिवपुरी को कुंडेश्वर धाम, होशंगाबाद को नर्मदापुरम और बावई को क्या कर दिया गया है, माखन नगर कर दिया गया है। माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म बावई में ही हुआ था, है ना। सात फरवरी को शिक्षा मंत्रालय ने जेएनयू की पहली महिला कुलपति के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो शांति श्री धुलपुड़ी जो हैं जेएनयू की पहली महिला कुलपति के रूप में नियुक्त की गई हैं, है ना। जेएनयू की पहली महिला कुलपति के रूप में शांति श्री धुलपुड़ी जी को नियुक्त किया गया है, ठीक है। वर्तमान में ये कहाँ है? सावित्रीबाई फूले, महाराष्ट्र के सावित्रीबाई फुले विश्वविद्यालय की कुलपति हैं, लेकिन अब इन्हें जेएनयू के कुलपति के रूप में नियुक्त किया जाएगा। चलिए, ये जेएनयू की ही पूर्व छात्रा हैं। संसद आदर्श ग्राम योजना के तहत देश भर में किस गांव ने शीर्ष स्थान हासिल किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये तेलंगाना का बेनमपल्ली गांव जो है वो आदर्श ग्राम योजना के तहत, है ना, आदर्श ग्राम योजना के तहत जो है वो सर्वश्रेष्ठ गांव घोषित किया गया है वेनमपल्ली तेलंगाना का। तेलंगाना के शायद सबसे ज़्यादा है, हाँ, दस गांवों की सूची में, शीर्ष दस गांवों की सूची में से सात तो तेलंगाना के ही हैं। पहले नंबर पे कौन है? बेनमपल्ली, करीमनगर जिले में स्थित बेनमपल्ली गांव जो है वो शीर्ष जिला है, है ना, शीर्ष गांव है, शीर्ष आदर्श गांव है। सात फरवरी 2022 को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो हमारे बोलो जुबा केसरी वाले अक्षय कुमार, इनको क्या कर दिया गया है? उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर जो है वो घोषित कर दिया गया है। चलिए, और कुछ खास है नहीं। ऋषभ पंत तो अक्षय कुमार के बीच में चलता रहता है, अभी बीच में ऋषभ पंत थे, फिर अक्षय कुमार हुए, फिर ऋषभ पंत, फिर अक्षय कुमार। रेलवे सुरक्षा बल ने मानव तस्करी को रोकने के लिए ऑपरेशन आहट जो है वो शुरू किया है। मानव तस्करी को रोकने के लिए, खासतौर पर ये बच्चों और महिलाओं के लिए है, है ना। बच्चों और महिलाओं की तस्करी जो होती थी उसको रोकने के लिए रेलवे रेलवे पुलिस फोर्स ने ऑपरेशन आहट की शुरुआत की है, तस्करी महिलाओं और बच्चों को बचाने के लिए। हाल ही में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो उन्नी कृष्णन नायर, है ना, डॉक्टर एस उन्नी कृष्णन नायर को जो है हमारा B S B S S C, है ना, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र, विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर, है ना, B S S C Vikram Sarabhai space centre का नया निदेशक नियुक्त किया गया है डॉक्टर एस उन्नी कृष्णन नायर को, है ना। और कुछ नहीं है इसका खास। हाँ, हाल ही में जारी इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 के अनुसार सबसे ज़्यादा पत्रकार हमले किस राज्य और केंद्र केंद्र शासित प्रदेश में हुए? तो सबसे ज़्यादा हमले कहाँ होंगे? जम्मू कश्मीर में ही होंगे, और किसी को फुर्सत कहाँ है ऐसे हमले हमले करने की, है ना। वहीं पर लोग जो है ज़्यादा विरोध करते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा इग्नू कैफे कहाँ खोला गया है? गुलमर्ग। इग्नू मतलब क्या होता है? इग्नू मतलब वैसे ही जो अपने बर्फ बर्फ के जो आ, <clears throat> मकान बनते हैं, बर्फ के लोग, है ना, कहाँ पर? अंटार्कटिक, अंटार्कटिका में, वहाँ पर लोग क्या करते हैं, बर्फ का मकान बनाकर रहते हैं, उसको इग्लू बोलते हैं। तो इग्लू रेस्टोरेंट कहाँ पर खोला गया है? दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू रेस्टोरेंट कहाँ खोला गया है? गुलमर्ग, जम्मू कश्मीर में खोला गया है, है ना, स्विट्जरलैंड में है।
Igloo cafe, Guinness book of world record में अनुसार सबसे बड़ा इग्लू कैफ़े स्विट्ज़रलैंड में है। इसकी ऊंचाई इतनी इतनी है। हो सकता है अभी ये Guinness book of world record में शामिल हो जाए। विश्व दलहन दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व दलहन दिवस प्रतिवर्ष 10 फरवरी को मनाया जाता है, है ना। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। 10 फरवरी हमने 1 फरवरी से 10 फरवरी तक का करंट अफेयर आज हमने पढ़ लिया है। अभी आगे हम इससे आगे कवर करेंगे और मैं कोशिश करूंगा ऐसे छोटे छोटे वीडियो बनाऊं, आपको पढ़ने में भी इंटरेस्टिंग लगेगा और मुझे पढ़ाने में भी सहूलियत है, मैं थोड़ा एनर्जी से भी पढ़ा पाता हूँ। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू. आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मेरे सब्सक्राइबर बढ़ाओ ताकि मैं आने वाले समय में लाइव क्लासेस जो है वो ले सकूं। Thank you.